हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम क्वेश्चंस करेंगे जो भी हमने प्रीवियस किया था। प्रीवियस वीडियो में हमने क्या किया था, adiabatic processes किया था। Okay, reversible and irreversible adiabatic processes. आज हम उसके क्वेश्चंस देखेंगे और थोड़े बहुत मिक्स भी आते हैं वो भी देखेंगे। ओके, काफ़ी सारे क्वेश्चंस करने हैं आज हमने, सो प्लीज़ रेडी होकर बैठो। फर्स्ट क्वेश्चन हम देख रहे हैं, a sample of argon gas at one atmosphere. इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ आप श्योर हो जाओ कि आपको एडियाबैटिक एंड आइसोथर्मल का सारा कुछ पता है। अगर नहीं पता तो प्लीज़ आप पहले जाके आइसोथर्मल एंड एडियाबैटिक दोनों के वीडियोस देखें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a sample of argon gas at one atmosphere and 27 degree Celsius expands reversibly and adiabatically from 1.25 litre to 2.5 litre. The change in enthalpy is. हमने चेंज इन इंथैल्पी बताना है। आपको दिया हुआ है टेम्परेचर दिया हुआ है एंड आपको प्रेशर दिया हुआ है, आपको वॉल्यूम दिया हुआ है कि इतने वॉल्यूम से इतने वॉल्यूम हो गया, एक्सपेंशन हुई है। ओके, सो अब देखो आपने इंथैल्पी का चेंज निकालना है। इंथैल्पी का चेंज किसके इक्वल होता है, डी एच। किसके इक्वल होता है ये, N C P D T. Okay, हमने किया ही था, डी एच किसके इक्वल होता है, N C P D T के। अब देखो जो आपके पास डी एच है, आपने बस इतना ही बताना है, लेस देन जीरो है, ग्रेटर देन जीरो है, प्लीज़ निकालने मत लग जाना। आपने ऑप्शंस देखो, हम क्या है कई बार ऑप्शंस नहीं देखते और स्टेटमेंट पढ़ के निकालने लग जाते हैं। ऑप्शंस में क्या पूछा है कि बस इतना ही बता दो कि लेस देन जीरो आएगा या फिर ग्रेटर देन जीरो आएगा या फिर इक्वल टू जीरो आएगा या फिर आप डिटर्मिन ही नहीं कर सकते। ये सब भी आपको मीन्स कई बच्चों को तो ये सब भी लग रहा होगा कि इसको देख के हम डिटर्मिन नहीं कर सकते, है ना। आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, आपको एक्सपेंशन दी हुई है। अगर एक्सपेंशन होती है और वो भी एडियाबैटिक एक्सपेंशन होती है, यस मैंने आपको बता दिया एडियाबैटिक एक्सपेंशन में क्या होता है, टेम्परेचर हमेशा डिक्रीज होता है। एडियाबैटिक एडियाबैटिक एक्सपेंशन में जो टेम्परेचर होता है वो हमेशा डिक्रीज होता है। मीन्स जो डी टी की वैल्यू आएगी, डी टी, डी टी हमेशा क्या होगा, negative in case of adiabatic expansion, adiabatic expansion. Okay, so D T अगर नेगेटिव है, डी टी अगर आपके पास नेगेटिव है, सो ऑब्वियसली डी एच भी नेगेटिव होगा, एन तो हमेशा पॉजिटिव होगा, एन क्या है नंबर ऑफ मोल्स, सीपी हमेशा पॉजिटिव होती है। सो अगर डी टी नेगेटिव है तो डी एच भी नेगेटिव होगा, मीन्स जो आपका इंथैल्पी चेंज है वो लेस देन जीरो होगा in case of adiabatic expansion. आप चाहे वॉल्यूम कितना भी कर लो, आप चाहे वॉल्यूम कितना भी कर लो, जो डी एच है वो हमेशा नेगेटिव रहेगा। सो आपके पास ऑप्शन क्या आ जाएगी, ए। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं नेट में। नेट वाले क्या चेक करते हैं, नेट वाले आपकी कैलकुलेशन चेक नहीं करते, नेट वाले आपका कंसेप्ट चेक करते हैं। ओके, सो आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए कि एडियाबैटिक एक्सपेंशन में टेम्परेचर हमेशा गिरता है। अगर टेम्परेचर गिरेगा तो ऑब्वियसली जो आपका डी एच होगा वो भी क्या होगा, नेगेटिव, because D T पे ही डिपेंड कर रहा है। अगर डी टी नेगेटिव है तो डी एच भी नेगेटिव होगा। ओके, सो ये हो गया आपका फर्स्ट क्वेश्चन। अब देखो next question, आपसे पूछा गया है कि अगर an ideal gas expands by the following equation PV raise to power A is equal to constant. Okay, आपको क्या दिया हुआ है, PV raise to power A constant दिया हुआ है। In which case does one expect heating. आप क्या हो, आप कैसे, आप किस केस में एक्सपेक्ट करोगे कि आपका जो सिस्टम है, आपकी जो गैस है वो हीट प्रोड्यूस करेगी। ओके, आप किस केस में एक्सपेक्ट करोगे कि ए की वैल्यू कैसी हो जहाँ पे आपको जो टेम्परेचर है वो राइज मिले, आपके पास हीटिंग हो। ओके, सो अगर आपकी गैस एक्सपेंड कर रही है और PV raise to power A is equal to constant को फॉलो कर रही है। ओके, यस, देखो PV raise to power A आपको कांस्टेंट दिया हुआ है और आपको क्या दिया हुआ है, एक्सपेंड कर रही है। एक्सपेंड करेगी तो वॉल्यूम बढ़ेगा, एक्सपेंड करेगी तो वॉल्यूम बढ़ेगा। एंड आपको क्या दिया हुआ है कि आपने हीटिंग करवानी है। अगर आप हीटिंग करवा रहे हो मीन्स टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज होगा। टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज। सो हम मान सकते हैं कि जो आपके पास फाइनल स्टेट आई टी टू, उसका जो टेम्परेचर होगा टी टू वो ज़्यादा होगा टी वन से, तभी हीटिंग होगी ना। और अरे देखो, अगर आपका टेम्परेचर ज़्यादा होगा ऑब्वियसली तभी हीटिंग प्रोड्यूस होगी। आपने हीटिंग प्रोड्यूस देखना है, हीटिंग कब होगी, जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा। एंड आपको क्या दी हुई, एक्सपेंशन दी हुई है, so means V two is greater than V one. Okay, so आपको वी एंड टी में पता है, वी एंड टी में रिलेशन पता है दोनों स्टेट्स का। अब देखो आपको P V raise to power A constant दिया हुआ है, ये ए क्या है, एक गामा की तरह ही है। Okay, P V raise to power gamma भी कांस्टेंट ही होता है। सो यहाँ पे आपको P V raise to power A constant दे दिया। अब देखो आप कि अगर P V raise to power A constant है तो हमने किया ही था T V raise to power A minus one भी क्या होगा, कांस्टेंट होगा। T V raise to power A minus one, जैसे T V raise to power gamma minus one लिखते हैं हम, so T V raise to power A minus one constant है। इसका मीनिंग क्या है, T one V one A minus one is equal to T two V two A minus one. Okay, so इसका मीनिंग क्या है कि आपके पास जो T two upon T one है वो किसके इक्वल है, V one upon V two raise to power gamma minus one. हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। सो अब देखो अगर आप लॉग लोगे तो log of T two upon T one is equal to लो gamma minus one log of V one upon V two. अब देखो यहाँ पे क्या है, ये क्या है, एक पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है। ये पॉजिटिव क्यों है, क्योंकि ये जो टी टू है वो हमेशा टी वन से ज़्यादा है। जो टी टू है न्यूमिनेटर में वो हमेशा टी वन से ज़्यादा है। सो अगर आप उसका लॉग लोगे कोई ना कोई पॉजिटिव क्वांटिटी आएगी। ओके, सो मीन्स ये जो है आपका ये पॉजिटिव है। और अगर आप इसको देखो ये क्या है, आपका we to ज़्यादा है, डिनोमिनेटर ज़्यादा है न्यूमिनेटर से। सो अगर आप उसका लॉग लोगे वो हमेशा नेगेटिव आएगा। अगर डिनोमिनेटर ज़्यादा हो तो ऑब्वियसली वो पॉइंट्स में आ जाएगा, अगर आप उसका लॉग लोगे तो वो नेगेटिव आ जाएगा। सो ये क्या है आपके पास, नेगेटिव। अब इसके टोटल प्रोडक्ट क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए। सो मीन्स आप क्या कह सकते हो कि जो आपके पास यहाँ पे हम ए लिख लेते हैं, गामा की जगह पे ए है हमारे पास, तो जो आप क्या कह सकते हो कि ये जो ए माइनस वन है, A minus one, okay, A minus one should be less than zero. Okay, so इसका मीनिंग क्या है, A should be less than one, A should be less than one.
सो ए क्या है, वन से कम होना चाहिए। किस ऑप्शन में है ए वन से कम? सी ऑप्शन में है अकेले। ये नेट में आया हुआ क्वेश्चन है, जून 2011 में आया हुआ क्वेश्चन है। देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है, देख के क्या आप, आप ना देख के समझ ही नहीं पाओगे कि क्वेश्चन में मीन्स करना क्या चाहते हैं हम। ओके, आपको समझ में नहीं आएगा क्वेश्चन पढ़ के कि हम कैसे करें इसको। सो, आपको P V raised power एक कांस्टेंट दिया हुआ है, आपने बस ऐसे ही बताना है कि हीटिंग कब होगा। हीटिंग कब होगा? जब T two greater than T one होगा। एक्सपेंशन हो रही है, so V two greater than V one है। आप यहाँ से निकाल सकते हो कि जो आपका ए है अगर वो लेस होगा तभी आपके पास हीटिंग होगा, अदरवाइज नहीं होगा। ओके, सो अब हम कर रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो क्या है। The internal energy of an ideal gas follow the equation U is equal to three point five P V plus K. आपको दिया हुआ है U is equal to three point five P V plus K. Okay, where K is a constant, K एक कांस्टेंट है, यस मान लिया हमने K constant है। The gas expands from point two point two five metre cube to point eight six metre cube. आपको we one की वैल्यू दे दी, we to की value they the. If the initial pressure is, आपको पी वन दिया हुआ है, the change in internal energy is, आपने चेंज बताना है इंटरनल एनर्जी में। ओके, सो इंटरनल एनर्जी में अगर आप चेंज निकालना चाहते हो तो आप कैसे निकालोगे? अब देखो जो पीवी है, PV is equal to R T होता है, PV is equal to R T होता है। सो हम यू को क्या लिख सकते हैं, three point five R T, three point five R T. अब आपने चेंज निकालना है, डी यू निकालना है। सो डी यू किसके इक्वल हो गया, three point five R D T. Okay, D T का मीनिंग क्या है, T two minus T one. D T का मीनिंग क्या है, T two minus T one. अब आपको बस पता क्या करना है, एक टी टू की वैल्यू पता करनी है, एक टी वन की वैल्यू पता करनी है। अब आप देखो आपको दिया क्या कुछ हुआ है, आपको we one की वैल्यू पता है zero point two five metre cube, आपको we to की वैल्यू पता है zero point eight six metre cube, आपको पी वन की वैल्यू पता है five newton per metre square. Okay, आपको पी वन पता है, we one पता है, we to पता है। अब आपने T two and T one की वैल्यू निकालनी है। टी वन की तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हो, टी वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, P V is equal to R T होता है, so P one V one is equal to R T one. T one की वैल्यू तो आप यहाँ से निकाल सकते हो, पी वन की वैल्यू आपको पता है, पी वन की वैल्यू कितनी है, five newton per metre square divided by, आप क्या करोगे, टी वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, into V one. V one कितना दिया हुआ है आपको, zero point two five metre cube, zero point two five metre cube. और आपको आर की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू क्या ले लोगे आप यहाँ पे, जूल्स में ले लोगे। सो जूल्स में क्या आएगी आर की वैल्यू, eight point three one four. Okay, eight point three one four ही होती है ना, eight point three one four joule per kelvin. आपके पास यहाँ से क्या आ जाएगा, टी वन आ जाएगा। आप टी वन निकाल लोगे, आपको टी वन आ गया। अब देखो टी टू कैसे निकालें हम, टी टू कैसे निकालें, आपको ना दो वॉल्यूम्स दिए हुए हैं, V one and V two, means कहीं ना कहीं पे we to का भी यूज होगा। ओके, सो टी टू कैसे निकालें हम, जो आपके पास क्या होता है, T V raise to power gamma minus one constant होता है। Okay, T V raise to power gamma minus one constant होता है। अब देखो अगर T V raise to power gamma minus one constant है, सो मीन्स हमारे पास क्या हो जाएगा, गामा की वैल्यू आपको कितनी दी हुई है, यहाँ पे दिया हुआ है P V raise to power one point three constant है, P V raise to power gamma constant होता है, सो गामा की वैल्यू कितनी है, वन पॉइंट थ्री। गामा की वैल्यू आपको वन पॉइंट थ्री दी हुई है।
गामा की वैल्यू 1.3 है, आपको टी वन की वैल्यू पता चल गई, टी वन की वैल्यू यहाँ से पता चल जाएगी, टी वन पता लग गया, वी वन आपको पता है, उधर आप लिखोगे T two V two, T two आपको निकालना है, we to आपको दिया हुआ है। सो आप क्या करोगे, यहाँ से आपके पास टी टू आ जाएगा, टी टू आ गया, टी वन आ गया, फिर तो आपने सब्ट्रैक्ट करके थ्री पॉइंट फाइव आर से मल्टीप्लाई करना है, वो आपके पास डी यू आ जाएगा। ओके, सो प्लीज़ समझने की कोशिश करो, आपको जैसे जैसे दिया हुआ है वैसे वैसे लिख लो एक बार, तो जैसे भी दिया हुआ है वैसे लिख लो। आपको U is equal to three point five P V plus K दिया हुआ था, आपने क्या किया, पी वी को हम आर टी लिख सकते हैं और आपने डी यू निकालना है, चेंज इन इंटरनल एनर्जी निकालना है, वो इसके इक्वल आ गया। अब आप देखोगे कि आपने T two and T one निकालना है, वो हम कैसे निकाल सकते हैं। टी वन तो सिंपली यहाँ से निकल ही सकता है कि P V is equal to R T होता है, हम वहाँ से टी वन निकाल सकते हैं। अब टी टू निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पॉइजन इक्वेशन पे जाना पड़ेगा। पॉइजन इक्वेशन क्या होती है, T V raise to power gamma minus one is equal to constant. आपके पास वहाँ से टी टू आ जाएगा, यहाँ पे वैल्यू पुट कर देना, वो आपके पास डी यू आ जाएगा। सो देखो आपको क्वेश्चन देके ना, अगर आप क्वेश्चन ऐसे ही पढ़ के छोड़ दोगे ना, पक्का है आपको दिमाग में नहीं आना कि आप क्या कर, क्या करोगे। ओके, आप क्या U is equal to three point five, पहले तो ना ये देख के डर जाओगे, ये इक्वेशन दे दी, ये तो Chemcatalysis वाली ने आज तक करवाई नहीं। आप यही बोलोगे कि ये तो Chemcatalysis वाली ने आज तक ये इक्वेशन नहीं करवाई, ये भी होती है। अरे ये इक्वेशन नहीं होती, ये तो उन्होंने अपनी तरफ से दी हुई है, U is equal to three point five P V plus K, के यू इस पर ऐसे डिपेंड कर रहा है, वो आपने अपने अकॉर्डिंग चेंज करना है जो भी आपको गिवन है। ओके, हमें देख के नहीं पता चलेगा कि हमें करना क्या है। सो प्लीज़ थर्मो के अगर क्वेश्चन करने बैठे हो तो आपको लिखो, जो भी कुछ दिया हुआ है लिखो, फिर जो निकालना है वो लिखो, फिर देखो कि हम जो भी मटेरियल दिया हुआ है और जो निकालना है उसमें रिलेशन देखो हम कैसे निकाल सकते हैं। इस फिर होगा आपके पास थर्मो का क्वेश्चन, अदरवाइज आप थर्मो का क्वेश्चन देखते ही रह जाओगे, वो सॉल्व नहीं होगा। ओके, सो आप ऐसे ये वाला क्वेश्चन निकाल सकते हो। आपने क्या निकालना था, डी यू की वैल्यू निकालनी थी। अब देखो सेकंड क्वेश्चन, इसमें देखो क्या है, एन आइडियल गैस सीवी आपको दिया हुआ है five by two R is expanded adiabatically against a constant pressure. Yes, what is what is the meaning of against a constant pressure? मैंने आपको बताया था अगर आपको लाइन लिखी आ जाए अगेंस्ट अ कांस्टेंट प्रेशर, उसका मीनिंग क्या है? यस, क्या है, अपने दिमाग में सोचो क्या है। अगर आपको पता चल गया मीन्स आपने क्या किया हुआ है, लर्निंग। अगर आपको नहीं पता चला तो मीन्स आपने क्या किया था, सिर्फ और सिर्फ reading. Okay, so against a constant pressure क्या होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, जो प्रोसेस है वो क्या है, irreversible. Against a constant pressure of one atmosphere until it doubles in its volume. Volume double होगा means V two is equal to two V one. If the initial temperature is 25 degree Celsius, initial temperature आपको 25 डिग्री सेल्सियस दिया हुआ है, इनिशियल प्रेशर आपको 5 एटमॉस्फेयर दिया हुआ है, आपने टी टू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब देखो पहले हम लिखते हैं हमें क्या कुछ पता है, सी वी पता है हमें फाइव बाई टू आर है, और क्या पता है, यस, और क्या पता है कि जो प्रोसेस है वो इरिवर्सिबल है against a constant pressure of 1 atmosphere until it doubles in its volume, until it doubles in its volume means V2 is equal to 2V1 है। Next, if the initial temperature is means T1 आपको 298 केल्विन दिया हुआ है, ओके, पी वन आपको फाइव एटमॉस्फेयर दिया हुआ है, आपने बताना क्या है, टी टू, टी टू आपने निकालना है। अब देखो कैसे करोगे, आपको सी वी दिया हुआ है, वी टू दिया हुआ है, वी टू वी वन की वैल्यू दी हुई है, टी वन पी वन की वैल्यू दी हुई है, आपने निकालना क्या है, टी टू। अब देखो आपको पता ही है कि जो सी वी डी टी होता है वो किसके इक्वल होता है, minus P external D V. Okay, C V D T किसके इक्वल होता है, minus P external D V. अब देखो सी इरिवर्सिबल है ना, इरिवर्सिबल में तो यही होता है, अगर रिवर्सिबल होता फिर हम देखते, इरिवर्सिबल में तो यही होता है C V D T is equal to minus P external D V. So अब सी वी आपको दिया हुआ है five by two R, D T means T two minus T one is equal to P external आपको कितना दिया हुआ है, P external against a constant pressure of one atmosphere, means बाहर से हम कितना प्रेशर लगा रहे हैं, one atmosphere means minus one. D V का मतलब क्या है, V two minus V one. Okay, अब देखो V two minus V one, V two क्या है आपके पास, two V one, two V one minus V one, V one, यहाँ पे क्या आ जाएगा, we one. अब we one तो हमें पता नहीं है, we one तो आपको नहीं पता, सो we one निकालने के लिए आप क्या करोगे, we one को यहाँ पे क्या लिख दोगे, R T one upon P one, R T one upon P one. So अब देखो आपको टी टू पता है, सॉरी टी टू निकालना है, टी वन पता है टू नाइन्टी एट, आर पता है, टी पता है, टी वन पता है ना आपको, ये पी वन पता है, टी वन आपको पता है, पी वन आपको पता है, सारी वैल्यूज फिल कर देना। प्लीज़ यूनिट्स का हमेशा ध्यान रखना, यूनिट्स का हमेशा ध्यान रखना। यहाँ पे आपको प्रेशर किस में दिया हुआ है, एटमॉस्फेयर में दिया हुआ है, प्रेशर आपको एटमॉस्फेयर में दिया हुआ है। अगर आपने यहाँ पे जूल वाली वैल्यू यूज़ कर ली, अगर आपने आर की वैल्यू कौन सी यूज़ कर ली, जूल वाली, तो फिर वो कैंसिल कैसे होगा। यहाँ पे अगर आपने आर की वैल्यू जूल वाली कैंसिल कर दी, अगर आप आर की वैल्यू यहाँ पे जूल वाली ले रहे हो ना, तो फिर इधर भी जूल वाली, वैसे तो आर तो कैंसिल ही हो जाएगा, आर को तो देखने की जरूरत ही नहीं है। ओके, टी की यूनिट्स क्या है, कैल्विन, पी की यूनिट्स क्या है, एटमॉस्फेयर। ओके, सो इधर क्या है फाइव बाई टू, इधर क्या है T two minus T one, so ये भी क्या है एटमॉस्फेयर, सो एटमॉस्फेयर से एटमॉस्फेयर कैंसिल हो जाएगा, इधर भी कैल्विन है, इधर भी कैल्विन है। आपने यूनिट्स का हमेशा ध्यान रखना है। ये तो चलो आर कैंसिल हो रहा था, हमने कर दिया, अगर आर बाई चांस कैंसिल नहीं होता, हम देखेंगे आगे क्वेश्चंस, तो आपने वहाँ पे आर की वैल्यू वो भरनी है जहाँ पे आपको गिवन हो। ओके, अगर लीटर में कुछ है तो आपने लीटर एटमॉस्फेयर वाली वैल्यू पुट करनी है, अगर जूल वाली करनी है तो आपने जूल वाली करनी है। ओके, ऐसा नहीं है कि हमेशा आपने eight point three one four joule वाली ही करनी है, कई बार आपको लीटर एटमॉस्फेयर वाली वैल्यू भी यूज़ करने को बोल देते हैं। ओके, सो यहाँ से आपके पास जो टी टू है वो आ जाएगा two seventy four kelvin. T two किसके इक्वल आ जाएगा, टू सेवेंटी फोर केल्विन। Okay, देखो अच्छा क्वेश्चन था, आपको बस इरिवर्सिबल दिया हुआ है तो इरिवर्सिबल की आपने इक्वेशन लगा दी, वहाँ से आप निकाल सकते हो। ओके, सो अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन देखो, आपको ऐसे क्वेश्चन ही आएंगे, इससे ज़्यादा मुश्किल नहीं आएंगे, इसी पे ही दिमाग लगा लो, बहुत है। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन देखो, 1 mole of an ideal gas CV is equal to 1.5 R, CV 1.5 R दिया हुआ है, is compressed, compress किया है reversibly and isothermally from 1 atmosphere to 2 atmosphere at 500 kelvin and then simultaneously, साथ के साथ पहले क्या किया, कंप्रेस किया रिवर्सिबली आइसोथर्मली, पहले कंप्रेस किया एंड उसके बाद and simultaneously expanded back reversibly, उसको दोबारा से फिर एक्सपेंड कर दिया गया, पहले कंप्रेस किया फिर एक्सपेंड कर दिया गया रिवर्सिबली एंड एडियाबैटिकली, अब एडियाबैटिकली किया है till the gas attains its initial pressure, जब तक उसका प्रेशर है जो इनिशियल प्रेशर के इक्वल नहीं हो जाता तब तक उसको एक्सपेंड करते रहते हैं। The volume of the final state in litres, आपने क्या बताना है, जो फाइनल स्टेट है एक्सपेंड करने के बाद जो स्टेट बनी है उस स्टेट का आपने वॉल्यूम बताना है कितना हो गया। सो देखो पहले आपने स्टेट लेट कर ली ए है, फिर आपने लेट कर ली बी है, फिर आपने लेट कर ली सी है। ओके, पहले हम ए से बी जा रहे हैं वाया रिवर्सिबली आइसोथर्मली, ओके, फिर हम जा रहे हैं बी से सी रिवर्सिबली adiabatically, reversibly adiabatically. Okay, so अब देखो आपको ए के लिए क्या कुछ दिया हुआ है, ए स्टेट का आपको क्या कुछ दिया हुआ है, इनिशियल प्रेशर आपको 1 एटमॉस्फेयर दिया हुआ है, पी वन की वैल्यू 1 एटमॉस्फेयर है। ओके, यहाँ पे पी टू की वैल्यू 2 एटमॉस्फेयर है। टेम्परेचर क्या आइसोथर्मल है, सो टेम्परेचर दोनों स्टेट्स का सेम होगा। यहाँ पे टी क्या है 500 केल्विन, यहाँ पे टी क्या है 500 kelvin. Okay, then simultaneously expand कर दिया उसको till the till the gas attains its fine initial pressure, means जो आपके पास पी थ्री है वो भी क्या है 1 एटमॉस्फेयर। इनिशियल प्रेशर क्या था आपके पास 1 एटमॉस्फेयर, सो पी थ्री भी क्या है आपके पास 1 एटमॉस्फेयर। आपने इसका we three बताना है, ये we three calculate करना है। अब देखो आपको बी स्टेट का आपने क्या करना है, we three calculate करना है सी स्टेट का। सो आप कैसे कर सकते हो, एडियाबैटिक है, रिवर्सिबल एडियाबैटिक है, यहाँ पे हम पॉइजन इक्वेशन लगा सकते हैं। यहाँ पे आपको क्या है पी टू पता है, टी पता है, आप यहाँ से we to निकाल लोगे, इस स्टेट का वॉल्यूम निकाल लोगे, उस वॉल्यूम को यूज़ करके आप P V raise to power gamma लगा के यहाँ पे आपको पी पता है, बस वी आपको पता चल जाएगा। जैसे देखो आपको पी टू पता है, P V is equal to R T होता है, हमें पता है सबको, means P two is equal P two V two is equal to R T two. Okay, यहाँ पे क्या है हमने ये टी टू, ये टी टू ले लिया सपोज, ये क्या है आपके पास टी थ्री है, वैसे तो उसकी लोड ही नहीं है, ये टी टू है सपोज आपके पास। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा P two V two, P two क्या है आपके पास 2 एटमॉस्फेयर। ओके, we to ये हमें निकालना है, आर की वैल्यू, आर की वैल्यू अब आप क्या पुट करोगे, आर की वैल्यू अब आप क्या फिल करोगे ताकि आपके पास यहाँ पे क्या है 2 एटमॉस्फेयर, आपने अपना यूनिट्स भी साथ साथ लिखो फिर आपको पता चल जाएगा। 2 एटमॉस्फेयर इंटू we to, ये लीटर्स में है, यहाँ पे क्या है आपके पास लीटर। ओके, आर की वैल्यू आप क्या फिल करोगे, आर की वैल्यू क्या फिल करोगे, टी टू आपके पास क्या है केल्विन में है 500 केल्विन। आर की वैल्यू अब आप क्या फिल करोगे, यस आपको क्या चाहिए, आपको सिर्फ और सिर्फ लीटर चाहिए, क्योंकि यहाँ पे भी आपके पास लीटर रह जाएगा, वहाँ पे भी आपके पास लीटर चाहिए। सो आप आर की वैल्यू किसमें फिल करोगे, लीटर एटमॉस्फेयर पर केल्विन पर मोल में, लीटर एटमॉस्फेयर पर केल्विन पर मोल। ये एटमॉस्फेयर ये इस एटमॉस्फेयर से कैंसिल हो जाएगा, ये केल्विन इस केल्विन से कैंसिल हो जाएगा, सो आपके पास लीटर ही रह जाएगा। ओके, So litre atmosphere पर केल्विन पर मोल में आर की वैल्यू क्या होती है? Zero point zero eight two one, zero point zero eight two one, okay, zero point zero eight two one. आपने यहाँ से क्या करना है, we to निकल जाएगा आपका यहाँ से। We to किसके इक्वल आ गया, zero point zero eight two one into five hundred divided by two, यहाँ से आपका we to आ गया। ओके, सो अगर आपको we to पता लग गया फिर तो काम आसान ही हो गया, क्योंकि आपको पता है P two V two raise to power gamma is equal to P three V three raise to power gamma. अब गामा देखो आपको दिया हुआ है, जो सी वी है वो वन पॉइंट फाइव आर है, C V one point five R है। अगर सी वी इतना है तो सी पी कितना हो जाएगा, सी पी क्या होता है, C P minus C V is equal to R, mean C P is equal to C V plus R, means ये क्या हो गया two point five R. Okay, gamma क्या होता है, C P upon C V, means two point five divided by one point five. Okay, two point five यहाँ से आपके पास गामा आ जाएगा। आपने क्या करना है, गामा की वैल्यू पुट करनी है, पी टू we to की वैल्यू पुट करनी है, पी थ्री की वैल्यू पुट करनी है, we three आपके पास आ जाएगा। सिर्फ एक ही अननोन है ना we three, वो we three आपके पास आ जाएगा। We three कितना आएगा, thirty one point one, thirty one point one litre आपके पास आंसर आ जाएगा। गेट टू थाउजेंड फोर में आया हुआ क्वेश्चन है। कितना मीन्स इतना अच्छा क्वेश्चन है ना, ये वाला फेवरेट क्वेश्चन है मेरा कि आपने पहले दो प्रोसेसेस कंटिन्यूसली हो रही हैं, साइमल्टेनियसली हो रही हैं दोनों की दोनों प्रोसेसेस। पहले आपने रिवर्सिबल आइसोथर्मल किया, कंप्रेशन की, फिर आपने रिवर्सिबल एडियाबैटिक किया और एक्सपेंशन की। कितना अच्छा क्वेश्चन है। इसका तो बेचारे का कोई रोल ही नहीं है, ए का तो कोई रोल ही नहीं है। अगर किसी बच्चे को नहीं पता कि कैसे निकालना है, वो बेचारा पहले ए पे ही उलझ जाएगा, ए पे ही कंफ्यूज हो जाएगा, बी और सी तो बाद में देखेंगे। ओके, सो आपने कंफ्यूज नहीं होना, जो भी दिया हुआ है वो लिखो, जो फाइंड आउट करना है सिर्फ उसी पे फोकस करो कि जो दिया हुआ है हम वहाँ से कैसे निकाल सकते हैं। ओके, सो अब हम कर रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यस फ्रेंड्स, अब देखो इसमें क्या दिया हुआ है आपको इस क्वेश्चन में, for an isothermal free expansion of an ideal gas into vacuum which one of the following values is correct अब for delta U Q and W. आपको delta U Q and W की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज दी हुई थी, उन, उन ऑप्शंस में से बताना था आपने क्या किस कौन से ऑप्शन करेक्ट है। ओके, सो अब देखो आइसोथर्मल फ्री एक्सपेंशन, आइसोथर्मल ही है, अगर आइसोथर्मल ही है, आइसोथर्मल में क्या होता है, डेल्टा यू हमेशा क्या होता है जीरो, क्योंकि टी टी किसके इक्वल होता है, जीरो के इक्वल, डी टी जीरो होता है, सो डेल्टा यू भी क्या हो गया जीरो, डेल्टा यू की वैल्यू तो क्या आएगी zero. Okay, isothermal free expansion है, फ्री एक्सपेंशन का मीनिंग क्या हो गया, फ्री एक्सपेंशन का मीनिंग है कि आप, आपने कोई भी फोर्स नहीं लगाई हुई, वो खुद ही एक्सपेंड हो रहा है, कोई भी प्रेशर एक्सर्ट नहीं किया आपने। Of an ideal gas into vacuum, vacuum में या कोई भी एक्सटर्नल प्रेशर नहीं है, कोई भी एक्सटर्नल प्रेशर नहीं है, मींस डब्ल्यू की वैल्यू किसके इक्वल होती है, minus P external D V के इक्वल होती है ना, सो मींस पी एक्सटर्नल जीरो है तो डब्ल्यू भी क्या है जीरो। ओके, सो आपको ना कोई भी आ जाए, अगर आप, आपको वर्ड लिखा हुआ है फ्री एक्सपेंशन, फ्री एक्सपेंशन या फिर आपको लिखा हुआ है वैक्यूम, ओके, तो आपका वहाँ पे वर्क डन किसके इक्वल होता है, जीरो के इक्वल होता है, क्योंकि वहाँ पे कोई भी पी एक्सटर्नल ही नहीं है, पी एक्सटर्नल ही नहीं है। ओके, सो इसलिए वहाँ पे वर्क डन क्या होता है, जीरो के इक्वल होता है। वर्क डन जीरो हो गया, डेल्टा यू जीरो होगी तो ऑब्वियसली जो क्यू है वो क्या हो गया जीरो, क्योंकि आपके पास क्या होता है, आपके पास क्या होता है according to first law of thermodynamics, जो डी क्यू होता है वो डी you minus W होता है, सो आपके पास जो क्यू की वैल्यू वो भी क्या हो जाएगी जीरो। ओके, सो देखो कितना आसान सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखो आपको दिया हुआ है C P is equal to fourteen plus B T, ये गेट 2018 में आया हुआ है, fourteen plus B T. B क्या है, एक कांस्टेंट है, ये सी पी टेम्परेचर का फंक्शन दिया हुआ है, आपको बी कांस्टेंट दिया हुआ है। Enthalpy change when the substance is heated from 300 to 350 kelvin is इतना, आपको इंथैल्पी चेंज दिया हुआ है, मीन्स डी, डी एच की वैल्यू दी हुई है कितनी, 2000 जूल्स। ओके, टू, टू के लिखा हुआ है ना, टू किलो जूल्स लिखा हुआ है, सो हमने क्या लिख लिया, 2000 joule per kelvin per mole, joule per mole. Okay, the value of B, आपने बी की वैल्यू बतानी है। सो, अब देखो जो डी एच है वो किसके इक्वल होता है, वो किसके इक्वल होता है, N C P D T के। जो आपने एन की वैल्यू वो वन ही लेनी है, अगर नहीं दी हुई मीन्स एक मोल ही लिया हुआ है। सो, किसके इक्वल है ये, सी पी डी टी के। ओके, डी एच किसके इक्वल है, सी पी डी टी के। अब ये, अब देखो ये जो आपके पास सी एच सी पी है, सी पी है, ये भी टेम्परेचर का फंक्शन है। सो अगर आप इंटीग्रेशन करोगे तो आप इंटीग्रेशन इसके बाहर लगाओगे, अकेले डी टी पे नहीं लगाओगे, सी पी पे भी लगाओगे। ओके, सो मीन्स अगर आप यहाँ पे लगाओगे एच वन से एच टू, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, H two minus H one is equal to C P कितना दिया हुआ है, फोर्टीन प्लस बी टी। अगर आप इसकी इंटीग्रेशन करोगे, डी टी बाहर है, अगर आप इसकी इंटीग्रेशन करोगे तो क्या आ जाएगा, fourteen T plus B T square by two. Okay, limits क्या आ जाएंगी, थ्री हंड्रेड से थ्री फिफ्टी। ओके, सो आप यहाँ पे वैल्यूज पुट कर देना। डेल्टा एच ये क्या है, डेल्टा एच है, डेल्टा एच की वैल्यू आपको टू थाउजेंड जूल्स दी हुई है, इधर आप टू थाउजेंड फिल कर देना, यहाँ से आपकी बी की वैल्यू आ जाएगी जो आपके पास आएगी one point zero four. Okay, answer क्या आएगा, वन पॉइंट जीरो फोर। आपने कुछ नहीं करना, बस आपको डी एच पता होना चाहिए, डी एच किसके इक्वल होता है, सी पी डी टी के इक्वल होता है। आपको सी पी भी टेम्परेचर का फंक्शन दिया हुआ है तो आपने इंटीग्रेट कर देना है। ओके, इंटीग्रेट करके आपको इधर डेल्टा एच की वैल्यू दी हुई है टू थाउजेंड, तो आप यहाँ से बी की वैल्यू निकाल सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या दिया हुआ है, the equation of state for one mole of an ideal gas is given by, आपको ये इक्वेशन दी हुई है। ओके, नॉन आइडियल गैस है, नॉन आइडियल गैस की आपको ये इक्वेशन दी हुई है। अब देखो, where the coefficients A and B are temperature dependent, जो ए एंड बी है वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है। If the volume changes from V one to V two in an isothermal process, work done by the gas is, आपने वर्क डन निकालना है। वर्क डन किसके इक्वल होता है, यस, वर्क डन किसके इक्वल होता है, वर्क डन किसके इक्वल होता है, minus P external D V, minus P external D V. Okay, so अगर आप अब इसको इंटीग्रेट करोगे, अगर आप अब इसको इंटीग्रेट करोगे from V one to V two, okay, means आप इसको इंटीग्रेट करोगे, इसको इंटीग्रेट करोगे, अगर आप इसको इंटीग्रेट करोगे with respect to V, okay, तो आपके पास क्या आ जाएगा, जैसे देखो आपके पास क्या आ जाएगा, अगर आप यहाँ से पी की वैल्यू निकालो तो पी किसके इक्वल है, P is equal to A upon V plus B upon V square. Okay, so अगर आप पी की वैल्यू यहाँ पे पुट करते हो तो पी की वैल्यू यहाँ पे पुट करके आपके पास डब्ल्यू किसके इक्वल आ जाएगा, A upon V plus B upon V square D V. Okay, ये ना नेगेटिव साइन नहीं लेना होता क्योंकि ना ये क्या है, IIT-JAM physics में आया हुआ क्वेश्चन है। फिजिक्स में ना जो आपके पास वो होती हैं, मीन साइन कन्वेंशन होती है ना, वो क्या होती हैं, बिल्कुल ही उल्टी होती हैं। हम क्या लेते हैं, जो work done by the gas, हम केमिस्ट्री वाले क्या लेते हैं नेगेटिव, फिजिक्स वाले क्या लेते हैं इसको पॉजिटिव। ओके, सो ये डब्ल्यू यहाँ पे आएगा वो पी एक्सटर्नल डी वी आएगा क्योंकि ये फिजिक्स में आया हुआ क्वेश्चन है। अगर आप केमिस्ट्री के हिसाब से कर रहे हो तो आप माइनस लगा सकते हो, कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं है। ओके, डब्ल्यू इसके इक्वल आ गया। अब आप क्या करोगे, वी वन से लेके we to तक इंटीग्रेट कर दोगे। अगर आप वी वन से लेके we to तक इंटीग्रेट करोगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे वन अपॉन we है तो क्या आ जाएगा, ए लोन, लोन we आ जाएगा यहाँ पे, लोन we अगर आप वैल्यूज पुट करोगे V two upon V one. Okay, यहाँ पे क्या आ जाएगा, बी अपॉन we square है, इसकी इंटीग्रेशन क्या होगी, minus B upon V. Okay, minus B upon V होगी, तो आप यहाँ पे क्या लिख दोगे, माइनस बी अपॉन we होगी ना, तो one upon V two minus one upon V one, ये आपका आंसर आ जाएगा। ओके, देखो कितना अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है the internal energy of n mole of an ideal gas is given by this. आपको इंटरनल एनर्जी दी हुई है, where V is the volume of the gas at temperature T and A is positive constant. 1 mole of the gas in state T1 V1 is allowed to expand adiabatically into vacuum, adiabatically into vacuum to a final state T2 V2. The temperature T2 is, आपने T2 temperature पता करना है। अब देखो, एक तो आपने एडियाबैटिकली एक्सपेंड किया इनटू वैक्यूम, वैक्यूम में एक्सपेंड किया मीन्स आपका पी एक्सटर्नल जीरो है। अगर P external zero है मीन्स वर्क डन जीरो है, वर्क डन आपका जीरो है। डी क्यू तो होती ही जीरो है, एडियाबैटिक में डी क्यू जीरो होती है, डब्ल्यू भी जीरो है। सो इसका मीनिंग क्या है, जो आपके पास D Q is equal to D U minus W होता है, D Q is equal to D U minus W होता है, इसका मीनिंग क्या है, डी यू भी किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है। इसका मीनिंग क्या है, you to किसके इक्वल है, you one के equal, U two U one के इक्वल है। ये आपको क्या दिया हुआ है, ई का मीनिंग क्या है, इंटरनल एनर्जी है, ये यू की वैल्यू ही है। ओके, अगर आप you to की बात करो तो आप यहाँ पे क्या पुट कर सकते हो, three by two N R T two minus A upon V two किसके इक्वल है, three by two N R T one minus A upon V one. आपने पता क्या करना है, आपने टी टू की वैल्यू पता करनी है। टी टू क्या आ जाएगा, इधर को इसको ए अपॉन we to को इधर ले जाओ, फिर डिवाइड कर देना N three by two N R से, वो आपके पास टी टू की वैल्यू आ जाएगी। देखो कितना आसान क्वेश्चन है, गेट 2006 में आया हुआ है। ओके, देखो कितना मीन्स ना आपको बस पता होना चाहिए, जो भी इन्होंने वर्डिंग लिखी हुई है उस वर्डिंग का मीनिंग क्या है। अगर वैक्यूम लिखा है मीन्स वर्क डन जीरो है, अगर फ्री एक्सपेंशन लिखी है वर्क डन जीरो है, एडियाबैटिक लिखा है मीन्स डी क्यू जीरो है, दोनों टर्म्स ही जीरो होगी तो ऑब्वियसली डी यू भी तो जीरो ही होगा। डी यू भी हमने क्या लिख दिया, जीरो के इक्वल रख दिया, मीन you to किसके इक्वल आ गया, you one के इक्वल आ गया। हम वहाँ से इक्वेट करके टी टू की वैल्यू निकाल सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सिक्स्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन तो वैसे ही कौन सा है, टेंथ है, इलेवंथ है। चलो, consider two moles of an ideal gas, ideal diatomic gas. Okay, diatomic gas है आपके पास, उसका आपको दिया हुआ है कि उसको क्या किया है, उसको at temperature 300 kelvin and point zero point five zero five point five zero seven mega pascal to be expanded adiabatically, adiabatically expand किया है to a final pressure, final pressure आपको इतना दिया हुआ है अगेंस्ट एक कांस्टेंट प्रेशर, बाहर से कितना प्रेशर अप्लाई किया है इतना। ओके, अगर तो आपको एक ही प्रेशर दिया हुआ है तो हम पी एक्सटर्नल को ही फाइनल प्रेशर मान लेते हैं, बट अगर आपको यहाँ पे फाइनल प्रेशर अलग से दिया हुआ है, पी एक्सटर्नल अलग से दिया हुआ है, अगर फाइनल प्रेशर क्या दिया हुआ है minus two, sorry zero point two zero three mega pascal, and आपको ये जो एक्सटर्नल प्रेशर है वो कितना दिया हुआ है point one zero one mega pascal. आपने फाइनल टेम्परेचर की वैल्यू निकालनी है। अगर आपको सीवी की वैल्यू, सीवी की वैल्यू बाई चांस ना दी हुई, वैसे तो दी होती है, अगर बाई चांस ना दी हुई हो तो आपने डायटोमिक गैसेज के लिए सीवी कितना होता है टू पॉइंट फाइव आर।
डाई एटॉमिक गैसेस के लिए सीवी की वैल्यू क्या होती है, 2.5 आर, और सीपी की वैल्यू क्या होती है, सॉरी सीवी की वैल्यू 2.5 आर होती है, तो ऑब्वियसली सीपी की वैल्यू 3.5 आर हो जाएगी। एंड आपके पास क्या होता है, अगर मोनोटॉमिक गैस हो, मोनोटॉमिक गैस, मोनोटॉमिक गैसेस के लिए क्या होता है, सीवी की वैल्यू 1.5 आर होती है। ओके, सीवी की वैल्यू 1.5 आर होती है। अब देखो, अब आप, आपने यहाँ पे, आपने यहाँ पे क्या करना है, एडियाबैटिक प्रोसेस है, against a constant pressure means irreversible है। सो इरिवर्सिबल है तो हम क्या लगा देंगे, N C V D T, N C V D T is equal to minus P external D V. Okay, so N C V, N की वैल्यू कितनी है 2, सी वी की वैल्यू कितनी है 2.5 R, D T means T two minus T one is equal to minus P external. अब देखो पी एक्सटर्नल कितना है, against a constant pressure 0.101 mega pascal, 0.101 mega pascal. Okay, अब देखो ten raises power five pascal किसके इक्वल होता है, मैंने आपको यूनिट कन्वर्जन में बताया हुआ है, ten raises power five pascal bar के बराबर होता है और bar is approximately is equal to atmosphere. अब देखो 0.101 मेगा पास्कल है, मेगा, मेगा का मीनिंग क्या होता है, ten raises power six, ten raises power six pascal. अगर आप इसको टेन पावर फाइव में कन्वर्ट करना चाहते हो तो क्या आ जाएगा, into ten power five pascal. Okay, हमने इधर 1 पॉइंट कर दिया। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, टेन पावर फाइव पास्कल किसके इक्वल होता है, बार के, and bar is approximately equal to atmosphere. So means आपके पास जो पी एक्सटर्नल है वो किसके इक्वल है, 1 एटमॉस्फेयर। ओके, जो आपके पास पी वन है वो किसके इक्वल है, 0.507 मेगा पास्कल है ना, तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, approximately equals to 5 atmosphere. Okay, so अब देखो T two minus T one, P external, P external की वैल्यू मैंने 1 लिख दी, D V, V two minus V one. Okay, D V क्या है आपके पास, V two minus V one. अब आप यहाँ पे क्या पुट करोगे, we to को क्या पुट कर दोगे, R T two upon P two, R T two upon P two put कर दोगे यहाँ पे, minus one R T two upon P two minus R T one upon P one. Okay, R बाहर ले, बाहर ले आओगे, आर से आर कैंसिल हो जाएगा। जो टी टू है, टी टू हमने फाइंड आउट करना है, पी टू की वैल्यू, पी टू की वैल्यू क्या है, फाइनल प्रेशर क्या है आपके पास, 0.203 मेगा पास्कल, मीन्स जो पी टू है वो क्या है आपके पास 2.03 एटमोसफियर, या फिर आप 2 एटमोसफियर भी लिख सकते हो। पी टू की वैल्यू 2 है, पी वन की वैल्यू 5 है, टी वन की वैल्यू आपके पास क्या है, 300 है। टी वन की वैल्यू यहाँ पे 300 फिल कर देना, वो वहाँ से आप क्या निकाल सकते हो, फाइनल टेम्परेचर निकाल सकते हो, मीन्स आपके पास टी टू की वैल्यू आ जाएगी। ओके, समझ आ गया ना आपने क्या करना है, इरिवर्सिबल है, इरिवर्सिबल के लिए N C V D T is equal to minus P external D V लिख दिया, माइनस पी एक्सटर्नल हमें पता है 1 है, सो आपने, आपको मेन ना यूनिट कन्वर्जन आनी चाहिए, मेन तो हम मेगा पास्कल देख के घबरा जाते हैं। ओके, तो आपको क्या है, यूनिट कन्वर्जन आनी चाहिए अच्छे से, ये तो फर्स्ट टॉपिक ही करवाया था मैंने यूनिट कन्वर्जन। ओके, सो आपने, आपने यहाँ पे we to की वैल्यू पुट कर दी, we one की वैल्यू पुट कर दी, जो क्या है R T two upon P two, R T one upon P one. आपको आर बाहर ला के कैंसिल हो जाएगा, टी टू की वैल्यू निकालनी है, पी टू आपको पता है, टी वन पता है, पी वन पता है, बोलो रह क्या गया, कैलकुलेशन रहेगी वो तो आपको करनी पड़ेगी। ऐसे क्वेश्चन ना ज़्यादा कैलकुलेशन वाले गेट में ही आते हैं। ओके, ज़्यादा कैलकुलेशन वाले क्वेश्चंस गेट में ही आते हैं। अब हम कर रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यस फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में देखो क्या है, if the internal energy of an ideal gas is related with P and V by, आपको यू दिया हुआ है, यू किसके इक्वल दिया हुआ है, थ्री पी वी के equal. Okay, U is equal to three P V. आपने पॉइजन इक्वेशन बतानी है क्या होगी, आपको U is equal to three P V दिया हुआ है, इसका मीनिंग क्या है, U is equal to three P V दिया हुआ है, निकालना क्या है आपको, U is equal to three P V. निकालना क्या है, Poisson equation in terms of T and V. वो तो हमें पता ही है, T V raise to power gamma minus one क्या होता है, कांस्टेंट होता है। अब हमें गामा की वैल्यू चाहिए, गामा की वैल्यू नहीं है, गामा की वैल्यू चाहिए अब हमें। ओके, सो गामा को निकालने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए, C P and C V की वैल्यू पता होनी चाहिए। अब हम यू पता है तो हम यहाँ से सी वी निकाल सकते हैं। ओके, सी वी निकाल सकते हैं। देखो कैसे निकाल सकते हैं, आपको यू दिया हुआ है, पी वी के इक्वल है, U is equal to three P V, so U is equal to three R T हो गया, P V is equal to R T होता है। सो डी यू किसके इक्वल होते हैं, D U is equal to three R D T. D U किसके इक्वल हो गया, थ्री आर डी टी के इक्वल हो गया। सो अब अगर आपने सी वी निकालना है, सी वी, सी वी किसके इक्वल होता है, सी वी किसके इक्वल होता है, सॉरी जो आपके पास डी यू होता है, डी यू किसके इक्वल होता है, सी वी डी टी के इक्वल ही होता है। सो इसको आप सी वी डी टी के इक्वल रख सकते हो। सो जो आपके पास सी वी आ गया वो क्या आ गया, थ्री आर. सी वी क्या है आपके पास, थ्री आर. अगर आपके पास सी वी थ्री आर है तो सी पी क्या है, फोर are. Okay, C P अगर, अगर आपके पास सी वी थ्री आर आ गया तो सी पी फोर आर आ गया। अब देखो C P upon C V, C P upon C V, C P upon C V कितना आ गया, four by three. Okay, so आपने क्या निकालना है, T V raise to power gamma minus one, gamma की वैल्यू फोर बाई थ्री है। सो आप क्या करोगे, T V raise to power four by three minus one is equal to constant, and आपके पास क्या आ गया, T V raise to power one by three is equal to constant. Okay, तो देखो कितना आसान क्वेश्चन है, बट आपको पता होना चाहिए कि आप करना क्या, करने क्या वाले हो। ओके, करने क्या वाले हो आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या चाहिए। पहले तो ना आप देखा करो क्या चाहिए, गामा की वैल्यू चाहिए, गामा की वैल्यू कहाँ से आ सकती है, सी पी सी वी से आ सकती है। आपको मीन सी पी एंड सी वी पता होना चाहिए। अगर आपको सी वी पता चल गया, सी पी अपने आप पता चल जाएगा। आप सी वी निकाल भी सकते हो क्योंकि यू की वैल्यू दी हुई है। सी वी किसके इक्वल होता है, अगर आप सी वी एंड you में रिलेशन देखो तो क्या होता है, D U is equal to C V D T. Means आपको डी यू की वैल्यू पता होनी चाहिए। आपने यहाँ से डी यू की वैल्यू निकाली और आपने वहाँ से सी वी निकाल लिया। ओके, अब हम ये देखो फोर्टीन्थ क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में क्या है, आपको coefficient of iso compressibility factor दिया हुआ है। ओके, आपको coefficient of compressibility of water दिया हुआ है। यस, क्या होता है कोएफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी क्या होता है, मींस बीटा दिया हुआ है आपको। बीटा कितना दिया हुआ है, four point nine into ten raises power minus six per atmosphere. Okay, beta की वैल्यू दी हुई है। Over the range of pressure आपको पी वन की वैल्यू वन एटमॉस्फेयर दी हुई है, पी टू की वैल्यू आपको फाइव एटमॉस्फेयर दी हुई है। Okay, the work done in compression of one mole of water from one atmosphere to twenty five atmosphere, twenty five है सॉरी, आपको पी टू की वैल्यू ट्वेंटी फाइव दी हुई है। आपने वर्क डन निकालना है, क्या करना है, आपने कंप्रेशन करनी है वन मोल ऑफ वाटर की from one atmo from one atmosphere to twenty five atmosphere at two ninety eight kelvin in joules. आपने वर्क डन निकालना है। सो अब पहले देखो वर्क डन को आप बीटा से कैसे रिलेट करोगे, बीटा से आप वर्क डन को कैसे रिलेट करोगे। वर्क डन तो हमें पता ही है, वर्क डन किसके इक्वल होता है, minus P external D V. अब आप इसको बीटा से कैसे रिलेट करोगे, यस बीटा की वैल्यू क्या होती है, बीटा किसके इक्वल होता है, minus one upon V curl V upon curl P at constant T, इसके इक्वल होता है। सो मीन्स अगर आप इसको देख रहे हो तो आपके पास डी वी किसके इक्वल आ गया, अगर आप देख रहे हो डी वी किसके इक्वल आ गया, minus beta V D P. Okay, D V आपके पास किसके इक्वल आ गया, minus beta V D P. So अगर आप देखो, अगर आप यहाँ पे पुट करो तो आपके पास क्या आ जाएगा, W is equal to Minus P minus minus plus हो जाएगा। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा, P beta V D P. आपने डी वी की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी। अब देखो आपको बीटा पता है, बीटा पता है, एंड आप क्या करोगे, इसको इंटीग्रेट करोगे विद रिस्पेक्ट टू पी, तो आपके पास क्या आ जाएगा, बीटा वी अंदर क्या आ जाएगा, पी डी पी है ना, पी डी पी को आप इंटीग्रेट करोगे तो क्या आ जाएगा, P square by two, limits put करोगे from P one to P two, P two square by two minus P one square by two. Okay, so यहाँ पे आप पी वन की वैल्यू पुट करो, पी टू की वैल्यू पुट करो। ओके, तो आपके पास डब्ल्यू वर्क डन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आपको थर्टींथ क्वेश्चन में दिया हुआ है the minimum work involved in compression of one mole of ideal gas to double of its initial pressure at 300 Kelvin is. आपको मिनिमम वर्क निकालना है, मिनिमम वर्क निकालना है, कंप्रेशन करनी है, एक मोल की करनी है कि उसका जो प्रेशर है वो क्या हो जाए, डबल हो जाए, किस टेम्परेचर पे, 300 केल्विन पे। इस स्टेटमेंट को पढ़ के आप निकाल सकते हो। इस स्टेटमेंट को पढ़ के आपको यही लगेगा कि जो भी डाटा दिया हुआ है वो क्या है, इनसफिशिएंट है, हम इस डाटा से नहीं निकाल सकते। और ऑप्शन में भी था can not be determined, okay, option में भी था आपके पास कांट बी डिटरमिन्ड, सो आप वही टिक लगा दोगे, क्योंकि आपको ना ये देख के पता ही नहीं चल रहा कि कौन सी प्रोसेस है, आप कौन सा फॉर्मूला लगाओ, आपको प्रोसेस का ही नहीं पता चल रहा। क्या सच में नहीं पता चल रहा? हाँ जी, आपको पता नहीं चला। अगर आपको नहीं पता चला मीन्स आपने पहले वाली वीडियो ध्यान से नहीं देखी। देखो इन्होंने बोला है minimum work, minimum work involve in compression. Compression में मिनिमम वर्क कब होता है? यस, मैंने आपको समझाया था उस दिन कि एक्सपेंशन में मैक्सिमम किस में होता है, रिवर्सिबल आइसोथर्मल में, और कंप्रेशन में क्या था, उल्टा हो जाता था। मीन्स कंप्रेशन में मिनिमम वर्क किस में था, रिवर्सिबल आइसोथर्मल। सो इन्होंने बोला हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है, minimum work involve in compression means किसकी बात हो रही है, reversible isothermal. Okay, reversible isothermal की बात हो रही है, अब तो आप निकाल ही सकते हो। सो रिवर्सिबल आइसोथर्मल में किसके इक्वल होता है, minus R T ln P one upon P two. Okay, pressure की टर्म्स में P one upon P two होता है। सो आप आर की वैल्यू पुट करो, टी की वैल्यू पुट करो, टी की वैल्यू आपको थ्री हंड्रेड केल्विन दी हुई है, आर की वैल्यू आपको पता है eight point three one four, P one की वैल्यू पुट करो, P one and P two क्या है, double of its initial pressure, means P two किसके इक्वल है, टू पी वन के, यहाँ पे क्या आ जाएगा वन बाई टू। ओके, वो आपके पास क्या आ जाएगा, वर्क डन। सो स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ो, सारे कंसेप्ट अच्छे से सीखो, कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, for a gas following adiabatic reversible expansion plot of log P versus log V. Okay, reversible, आप एडियाबैटिक रिवर्सिबल एक्सपेंशन कर रहे हो, log P versus log V is linear with a slope equal to, आपने स्लोप बतानी है अगर आप log P and log V का ग्राफ प्लॉट करते हो। देखो रिवर्सिबल एडियाबैटिक एक्सपेंशन है, इसमें पॉइजन इक्वेशन हम यूज करते हैं, P V raise to power gamma is equal to constant. Okay, so अब देखो अगर आप इसका लॉग लोगे तो क्या आ जाएगा, log P, okay, log P plus gamma log V is equal to constant. Okay, so अब देखो अगर आप करोगे log P, log P is equal to minus log V minus gamma log V plus constant. So अगर आप इसका ग्राफ प्लॉट करोगे वो कैसा आएगा, ये क्या है, y is equal to M X plus C है, ये क्या हो गया y, ये क्या हो गया आपके पास एक्स, ये क्या है एम, एम क्या होती है स्लोप, सो स्लोप आपके पास क्या आ गई माइनस एम। ओके, स्लोप आपके पास क्या आ गई, सॉरी स्लोप आपके पास क्या आ गई माइनस गामा। ओके, सो अगर आप log P versus log V का ग्राफ प्लॉट करते हो तो स्लोप क्या आती है माइनस गामा। फर्स्ट क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन में क्या है, adiabatic reversible expansion of monatomic gas M and diatomic gas D. Monatomic gas M है, डायटोमिक गैस डी है। आपको इनिशियल टेम्परेचर टी आई दिया हुआ है, T I has been carried out independently from volume V one to V two. आपने बताना है फाइनल टेम्परेचर में क्या क्या रिलेशन है। मीन्स फाइनल टेम्परेचर मोनोटॉमिक का कम होगा या डायटोमिक का कम होगा या फिर इनिशियल वाला सबसे कम होगा। अब देखो एक्सपेंशन हो रही है, एडियाबैटिक एक्सपेंशन हो रही है। सो एडियाबैटिक एक्सपेंशन में टेम्परेचर हमेशा कम होता है, चाहे वो मोनोटॉमिक गैस हो चाहे वो डायटोमिक गैस हो, टेम्परेचर हमेशा कम होगा। मीन्स जो इनिशियल टेम्परेचर है वो तो सबसे ज़्यादा रहेगा ही रहेगा, इनिशियल टेम्परेचर सबसे ज़्यादा रहेगा। मीन्स जो टी आई है वो तो ज़्यादा हो गई। अब हमने किसमें रिलेशन देखना है, T M and T D में देखना है। ओके, सो देखो जो आपके पास होता क्या है कि T V raise to power gamma constant होता है, T V raise to power gamma क्या होता है, कांस्टेंट होता है। इसका मीनिंग क्या है, जो टी है वो inversely proportional to V raise to power gamma है, चाहे वो मोनोटॉमिक है चाहे वो डायटोमिक है। ओके, अब हमने गामा को देखना है, गामा किसका ज़्यादा होगा किसका कम होगा। गामा किसके इक्वल होता है, C P upon C V के। ओके, अब अगर हम मोनोटॉमिक की बात कर रहे हैं तो गामा एम लिख लेते हैं। गामा एम मोनोटॉमिक के लिए सी वी की वैल्यू कितनी होती है 1.5, सी पी की वैल्यू कितनी होती है 2.5। अगर आप गामा डी निकालो, डायटोमिक का निकाल रहे हो तो सी वी होती है 2.5, सी पी होती है 3.5। ओके, अगर आप निकालोगे गामा एम आ जाएगा आपके पास 1.6, गामा डी आ जाएगा 1.4। ओके, सो इसका मीनिंग क्या है कि गामा एम की वैल्यू ज़्यादा है, गामा एम की वैल्यू अगर ज़्यादा है, गामा की वैल्यू ज़्यादा है, मीन्स नीचे वाली टर्म ज़्यादा होगी, नीचे वाली टर्म ज़्यादा होगी मीन्स टेम्परेचर उतना ही क्या होगा कम। सो मीन्स जो टी एम है वो सबसे कम होगा, फिर टी डी, फिर आपके पास T I. Okay, so B option is correct. समझ में आ गया ना कि जो आपने क्या देखना है, गामा किसका ज़्यादा है, गामा किसका ज़्यादा आ गया एम का, मीन्स मोनोटॉमिक का, मोनोटॉमिक का गामा ज़्यादा आ गया मीन्स जो डिनोमिनेटर है वो ज़्यादा हो गया। सो आपके पास क्या हो गया, जो टेम्परेचर है वो क्या हो गया, कम हो गया। ओके, सो टी एम सबसे कम होगा, फिर टी डी, फिर टी आई। टी आई तो हमेशा ज़्यादा होगा ना, इनिशियल टेम्परेचर है। एडियाबैटिक एक्सपेंशन में हमेशा टेम्परेचर क्या होता है, डिक्रीज होते हैं। ओके, सो ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस जो कि आपके आइसोथर्मल एंड एडियाबैटिक पे बेस्ड थे। ओके, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड मैक्सिमम शेयर कीजिए। Thank you.